आज इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग नॉन फिनाइट्स। नॉन फिनाइट्स का एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट आपको बता रहा हूँ कि कुछ ऐसे वर्ब्स हैं जो यदि वाक्य में हो तो उसके बाद यदि वर्ब आता है तो उसके पहले टू का लगना तय है। तो वो वर्ब्स कौन कौन है? आपका stop, promise, try, remember, forget, refuse, appear, seem, begin, decide, prove. कौन कौन सा word? Stop, promise, try, remember, forget, refuse, appear, seem, begin, decide, prove. इसके बाद आपका टू प्लस we one का यूज होता है। तो अब ये वर्ब्स जो है वो आप कैसे याद रखेंगे उसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, वो ध्यान से सुनिएगा। देखिए, एक पिता ने अपने पुत्र से कहा, रुको, वादा करो कि आज के बाद कोशिश करोगे कि जितने भी दोस्त याद हैं सबको भूल जाओगे, उनको मना कर दो कि आज के बाद वे दिखाई नहीं दे, सीम तोड़ दो और आज से पढ़ना शुरू करो और तय करो कि अच्छा आदमी बनकर अपने आप को सिद्ध करो। तो ये एक छोटी सी कहानी है जिसमें आपका सारा वर्ब्स आ जाएगा, जिसके बाद टू प्लस we one का यूज होता है। तो कहानी फिर से एक बार सुनते हैं कि एक पिता ने अपने पुत्र से कहा, रुको। देखिए, जितना भी मैंने सर्कल में किया है वो वर्ब्स हैं जिसके बाद टू प्लस we one का आना तय है। तो पिता ने अपने पुत्र से कहा, रुको, वादा करो कि आज के बाद कोशिश करोगे कि जितने भी दोस्त याद हैं सबको भूल जाओगे, उनको मना कर दो कि आज के बाद दिखाई नहीं दे, सीम तोड़ दो और आज से पढ़ना शुरू करो और तय करो कि अच्छा आदमी बनकर अपने आप को सिद्ध करोगे। तो ये जितना भी आपका सर्कल में है, रुको, वादा करो, कोशिश, याद, भूलना, मना करना, दिखाई, सीम, शुरू करो, तय करो और सिद्ध करो, ये सब वर्ब्स हैं और ये कहानी है छोटी सी, आप याद रखिएगा। तो वर्ब्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, stop, promise, try, remember, forget, refuse, appear, seem, begin, decide, prove. तो ये वर्ड्स आपको कैसे याद रहेंगे, ये छोटी सी कहानी से। एग्जाम्पल को तो अब बात करते हैं एग्जाम्पल्स की। तो they refused to work for you, ये आपका सेंटेंस करेक्ट है क्योंकि रिफ्यूज्ड के बाद आपका टू प्लस we one आया है। दूसरा एग्जाम्पल है कि ही फॉरगेट ब्रिंग ए पेन, ये बिल्कुल गलत है क्योंकि फॉरगेट के बाद आपका टू प्लस we one नहीं है। तो सही कैसे होगा, he forgets to bring a pen, ये आपका सही है। उसी तरह से ये जितने भी वर्ब्स आपके हैं उसके बाद टू प्लस we one का आना तय है। Stop, promise, try, remember, forget, refuse, appear, seem, S W M seem, begin, decide, prove. और ये उसका कहानी है जो कि आपको याद करने में मदद कर।